नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर फिंगर के एनालिसिस के बाद उस पर पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा। तो यहाँ पर आते हैं सबसे पहले फिंगर की लेंथ के विषय में। तो फिंगर की लेंथ पूरे पाम के कंपेरिजन में लॉन्ग है, जो एक बहुत अच्छे एनालिटिकल पर्सनैलिटी को बताता है। ऐसे व्यक्ति हर काम को बहुत ज़्यादा सोच विचार कर करने वाले होते हैं। पेशेंस लेवल आपके अंदर बहुत अच्छा रहेगा और साथ ही साथ धैर्य के साथ ही आप अपने काम को करने में सक्षम रहेंगे। दूसरों के अंडर में रह करके भी आप अच्छे से वर्क कर लेने वाले रहेंगे और एक प्रकार से बहुत अच्छे प्री प्लान तरीके के साथ साथ एक प्रकार से सब ऑर्डिनेट वर्क भी करना आपको पसंद रहेगा। जैसे कि एटलीस्ट अगर एक वर्क नहीं होता है तो दूसरा हो जाए, तो ये नेचर आपको लाइफ में कभी गिरने नहीं देगा, हमेशा बचाए रखेगा हर परिस्थिति में और हर परिस्थिति से भी। और लिटिल फिंगर की लेंथ थोड़ी सी शॉर्ट है, लेकिन कोई इतना ख़राब यहाँ पर नहीं है। थोड़ी कम्युनिकेशन स्किल में कभी-कभी गैप हो सकती है, जैसे मन में ही बातों को रख पाना या मन से बातों को मुंह तक ना ला पाना, बोल नहीं पाना किसी से प्रॉपरली, या स्ट्रेंजर से थोड़ी घबराहट या अपोजिट जेंडर के प्रति शर्मिलापन। बाकी और कोई दिक्कत नहीं होती। फिंगर आपकी स्ट्रेट है तो सेक्रीफाइसेस आप जैसे लोगों के ज़्यादा देखने को मिलते हैं अपने लाइफ में। थर्ड फिंगर की लेंथ ज़्यादा है तो एक प्रकार का रिस्क टेकिंग नेचर रहेगा आपका, हिम्मती स्वभाव है और जीवन में कुछ ना कुछ नया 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 ट्राई करते रहना, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, रॉयल्टी और नेम फेम को अच्छे से मेंटेन कर पाना, ये सारे योग भी रहते हैं। क्रिएटिविटी को जितना ज़्यादा आप अपने अंदर निखारेंगे उतना नेम फेम के चांसेस आपके बढ़ेंगे। सोसाइटी में हालांकि स्टेटस आपका ठीक रहेगा। थोड़ी यहाँ की आड़ी रेखा रिलेशन में थोड़ा से गैप को ब्रेक होने की योगों को बताता है, क्योंकि थोड़ा सा इस कारण से जो रिश्ते नाते होते हैं उससे थोड़ी दूरी जरूर बनती है। हो सकता है कि आपके स्ट्रगल के कारण या स्थिति प्रॉपरली ना होने के कारण लोग आपका साथ छोड़ रहे हों, या किस कारण से ये दिक्कत है हम आगे देखते हैं। अदरवाइज देखा जाए थंब, तो ये थंब यहाँ पर आपको कुल मिलाकर के नॉर्मल है। जो व्यक्तित्व है वो लोगों के सामने निखर के भी आने वाला रहेगा। पहले जो पर्व है यहाँ की आड़ी रेखा एक प्रकार से धन के अच्छे योगों को बताता है कि धन जीवन में अच्छी खासी मात्रा में देखने को मिलता है, कोई इसमें तकलीफ नहीं होती। अब आपके आते हैं पाम के क्लोजअप पे और उस पर करते हैं महत्वपूर्ण चर्चा। तो यहाँ पर आपके पाम के साइज़ के विषय में चर्चा किया जाए तो प्योर यहाँ पर जो आकृति निकल के आ रही है वो एक प्रकार से स्क्वेरिश है। जब इस प्रकार के योग होते हैं तो हार्ड वर्किंग नेचर रहता है, खाली बैठना आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं रहेगा, कुछ ना कुछ वर्क करते रहना या अपने आप को बिजी रखे रहना, इस प्रकार का आपका नेचर निकल के आ रहा है।
यहाँ पर गुरु के क्षेत्र से प्रारंभ करते हैं तो गुरु माउंट यहाँ पर कुछ एरिया से जो है दबा हुआ है, तो थोड़ा इस कारण से आपको कहीं ना कहीं फैमिली लाइफ को, को लेकर के थोड़ा सा सेक्रीफाइस ज़्यादा करना पड़ सकता है या अनसेटिस्फेक्शन या अनस्टेबिलिटी आ सकती है फैमिली लाइफ को लेकर के। अदरवाइज़ यहाँ जो आपकी मैरिड लाइफ है वो बहुत अच्छी है। रीज़न ये है कि एक तो क्रॉस की आकृति भी यहाँ बनी है, इंडिपेंडेंट क्रॉस नहीं है लेकिन ये रेखाओं के ही माध्यम से बना है और देखा जाए तो स्क्वायर के साइन भी क्रिएट हो रहे हैं। इस प्रकार के जब साइन होते हैं तो जीवन में शादी के बाद धन के योग बहुत अच्छे बनते हैं और खासकर ये सक्सेसफुल मैरिड लाइफ को और मैरिड लाइफ से मिलने वाले एक प्रकार से संतुष्टि को भी बता रहा है और बच्चे भी जो आपके रहेंगे संस्कारी रहने वाले हैं, तो ये भी अच्छा योग होता है। जब इस प्रकार से स्क्वायर का साइन बनता है तो नॉलेज बहुत अच्छा गेन कर पाते हैं, उस नॉलेज का सदुपयोग करके अच्छी प्रॉपर्टी जनरेट कर लेना या सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी कर लेना, ऐसे योग बनते हैं। अदरवाइज यहाँ और हम देखें तो यहाँ जो आड़ी रेखा है ये आपको धार्मिकता को व्यक्त करती है। इसे गुरु वल्या कहते हैं, जिसके कारण व्यक्ति थोड़ा सिंपैथेटिक नेचर का ज़्यादा होता है। दूसरों का दुख दर्द ना देख पाना, दया भाव रखना, इस प्रकार का आपका नेचर है। दान पुण्य भी आगे चल के करेंगे आप बहुत अच्छा, और एक प्रकार का जुनूनी किस्म का यानी एम्बिशियस नेचर है आपका, और अपने एम्बिशन को आप किसी भी हाल में फुलफिल करते हैं ये भी दिख रहा है। तो ध्यान रखें कि सोच को कभी भी छोटी ना रखें। और कुल मिलाकर के गुरु माउंट इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है, लेकिन जो यहाँ पर सिग्निफिकेंस है वो बहुत अच्छे हैं। शनि पर आते हैं तो शनि पर्वत यहाँ पर दबा हुआ है तो कार्यों में आपके विलंब ज़रूर होता है, देरी के साथ काम बनते हैं और थोड़ी चिंतात्मक गतिविधि भी आपके अंदर ज़्यादा देखने को मिल रही है। लेकिन जहाँ तक भाग्य रेखा के विषय में चर्चा किया जाए तो भाग्य रेखा आपकी यहाँ तक बहुत अच्छे तरीके से पहुँच रही है, तो लेट लतीफ़ ही सही लेकिन आपके काम तो ज़रूर बन जाते होंगे कैसे भी तोड़ मड़ोड़ के। यहाँ भाग्य रेखा आपके चंद्र के क्षेत्र से प्रारंभ हुई है तो जन्म स्थान से दूर जाने के योग बनते हैं, विदेशी भूमि से लाभ होता है और विदेशी मुद्राओं में अर्निंग होने के साथ साथ शादी के बाद उन्नति होती है। फिर भाग्य रेखा चंद्र से ही प्रारंभ होकर माइंड लाइन पर रुकी हुई है। और इसके बाद अगर देखें हम तो लाइफ लाइन से निकली हुई रेखा यहाँ पर इस प्रकार से आगे कंटिन्यूस चल रही है। लाइफ लाइन से निकली हुई रेखा सेल्फ मेड लक लाइन होती है, जो बताती है कि कहीं ना कहीं आपका भाग्य का सहयोग इतना ज़्यादा प्रबल नहीं है, लेकिन आपका जो श्रम है यानी आपकी जो मेहनत है वो सबसे ज़्यादा प्रबल रहने वाली है, उसके आगे सब घुटने टेक देंगे, ऐसे योग हैं। तो ध्यान रखें, अपने ऊपर बिलीव करें, आपका आने वाला टाइम बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जैसे कि ये यहाँ जो प्रोग्रेस लाइन निकली हुई है, फिर उसके बाद और रेखाएं निकली हुई है, ये सीधे शनि तक एकदम जा रही है।
और ये जो योग है ये बन रहे हैं आपको तकरीबन यहाँ पर 38 के एज में, यानी 38, 40, 45, 48, ये सारे जो उम्र रहेंगे इसमें आपको गेन ही गेन होना है, लॉस नहीं होना है। थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव तो हैगा, होगा उस टाइम भी, लेकिन इतना ज़्यादा ट्रबल है ही नहीं। और जो मेन आपकी जो फेट लाइन है वो सारी की सारी माइंड लाइन पे ही रुक गई है। तो ये बताती है, दर्शाती है कि सहयोग भाग्य का यानी दूसरे लोगों का नॉर्मल ही रहने वाला है, लेकिन खुद के दम पर आप ज़्यादा उन्नति कर पाएंगे। तो यहाँ पर ये रेखाएं भी पहुँच रही हैं, गुरु की तरफ भी झुक रही हैं, जो अपने क्षेत्र पर या जो भी आपका प्रोफेशनल लाइफ है उसमें आप बहुत उच्च पद तक जाएंगे, ये भी योग है। बीच की ये रेखा अच्छे नॉलेज को व्यक्त करती है कि ज्ञानवर्धक इंसान है आप, और साथ ही साथ सूर्य जो पर्वत है ये ठीक है आपका, तो आत्मविश्वास इस कारण से आपके अंदर अच्छा रहेगा। अब सूर्य के क्षेत्र पर ध्यान से देखिए, सूर्य रेखा यहाँ पर आपकी दो है, अवेलेबल है इस प्रकार से, और अन्य जो सूर्य रेखा है वो बाहरी मंगल से आ रही है, जो पिछले जन्मों के योगों को भी व्यक्त करती है, और भी रेखा यहाँ पर आकर के जुड़ रही है। ये क्या हो रहा है, कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। जब इस प्रकार के योग बनते हैं तो हर तरफ मन भागता है, हर कर, हर चीज़ करने की लाइफ में इच्छा होने लगती है, और यही रीज़न है कि कुछ ना कुछ प्रोफेशनल लाइफ में चेंजेस आप अडॉप्ट कर सकते हैं आने वाले समय में। तो ये ध्यान रखिए कि सूर्य रेखा है, जिनकी सूर्य रेखा इतनी ज़्यादा होती है उनका जीवन इतना आसान नहीं होता है, क्योंकि सूर्य रेखा सक्सेस का चिन्ह होता है और सक्सेस इतनी आसानी से मिलता नहीं है लोगों को, संघर्ष बहुत करवाता है। यही रीज़न है कि आपका संघर्ष इतना चल रहा है। लेकिन ये बात मैं यहाँ पर एश्योर आपको कर दूंगा कि 38 के एज के बाद से आपको जो है ट्रबल नहीं रहेगा इतना ज़्यादा, क्योंकि एक तो भाग्य रेखा भी, भी मजबूत हो रही है और यहाँ पर यश का चिन्ह भी है। ये एक तो मछली का चिन्ह बन रहा है आपके, तो ये बहुत ही शुभ चिन्ह होता है। यश का चिन्ह मतलब जीवन में हर प्रकार से सक्सेसफुल हो जाना, नेम फेम, अच्छा धन, अच्छा प्रॉपर्टी, और आने वाले समय में बहुत कुछ अपने परिवार के लिए छोड़ करके भी जाना, ये भी योग, योग होते हैं। तो ये बेहद ही शुभ यहाँ पर साइन है। तो इसलिए आने वाला टाइम तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि भाग्य रेखा भी आपका यहाँ पर जो है 35 के एज क्रॉस करते से ही बहुत ज़्यादा बेस्ट हो रहा है। तो बिल्कुल, और यहाँ मरकरी माउंट की चर्चा करें तो मरकरी माउंट डेवलप है और एक से अत्यधिक रेखा भी है, यानी सिंपैथेटिक नेचर है। आपके पास जो भी आता होगा वो अपने आप को बहुत पॉजिटिव महसूस भी करने लगता होगा। आपके अंदर हीलिंग क्वालिटीज़ बहुत ज़्यादा ही बेस्ट है, देखने को मिल रही है। तो इस कारण से व्यापार के क्षेत्र में प्रोग्रेस भी मिलता है। हृदय रेखा के यहाँ पर अंत में गौपूछ की आकृति है, तो flirty romantic plus good sense of humour nature निकल के आता है। हृदय रेखा इस प्रकार से आपके निकल के एकदम शनि पर आके करके रुकी है, तो मनी के ऊपर फोकस या खुद को लेकर के ज़्यादा फोकस आप रह सकते हैं। और यहाँ पर गुरु पर भी आपकी रेखाएं जा रही हैं, जो एक प्रकार से ऑनेस्ट लॉयल नेचर को ईमानदार स्वभाव को, इमोशनल नेचर को भी बताता है। लेकिन यहाँ जो आपकी हार्ट लाइन है वो शनि पर ही आके रुकी है, एक, एक शाखा और शनि पर रुकी, जो बताती है कि आप अपने हेल्थ पर केयर नहीं करते हैं, अपने स्वास्थ्य पर बिल्कुल भी आप ध्यान नहीं देते, खुद के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। ऐसे योग आपके ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो ये नहीं करना आपको, खुद के ऊपर ध्यान दीजिए, योगा करिए, अच्छा खान पान रखिए, स्वास्थ्य के लिए काम करिए। बहुत इससे आपका क्या होगा कि जो मन है वो सकारात्मक और ज़्यादा होगा और पीसफुल आपकी लाइफ होगी। जब ये पीसफुल होगी तो ऑटोमेटिकली ट्रबल आए या जाए, आप ये समझेंगे कि ये तो लिखा है, होना है, मुझे इन सब चीज़ों से लड़ना है, मतलब ऑटोमेटिकली आप काम होते जाएंगे और ज़्यादा। तो ये जो दिक्कत परेशानी है ये आपको बहुत छोटी निम्न लगने लगेगी। तो इसलिए ध्यान रखें इस बात को भी। और माइंड लाइन लाइफ लाइन का जो है संगम बहुत लेट टूटा है, तो करियर थोड़ी सी लेट स्टार्ट होती है इस कारण से। और माइंड लाइन देखा जाए तो माइंड लाइन में भी यहाँ पर 35 अप्रोक्स में चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद आपके माइंड और ज़्यादा क्लेवर आप होते हुए दिख रहे हैं, चालाकी से काम लेंगे, आगे चल करके डिसीजंस अच्छे लेने लग जाएंगे, आप प्लानिंग्स अच्छी करने लग जाएंगे और प्रोग्रेसिव जो है आपकी माइंड लाइन यहाँ पर दिख रही है। तो आगे चल करके आपका बहुत बेस्ट टाइम 35 के बाद ही होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर भी पाम के साइज़ में देखें तो कोई काम करने के लिए आपके अंदर इंस्पिरेशन मोटिवेशन अच्छा आता है, लेकिन प्लानिंग ज़्यादा नहीं होती है। बेसिकली प्लानिंग होती है लेकिन प्रोमिनेंट तरीके से नहीं हो पाती है। कन्फ्यूज़न इतनी ज़्यादा होता है, इतने ज़्यादा फील्ड वर्क होने लगते हैं, या इतने ज़्यादा आपने अपने आप को विभाजित कर दिया है कि एक जगह आप समेट नहीं पा रहे हैं, तो इस कारण से डिसीजन में प्रॉब्लम आती है। अदरवाइज फिंगर आपकी बहुत अच्छी है, फिंगर की जो स्ट्रेंथ है वो भी अच्छी है। यहाँ पर आते हैं आपके लाइफ लाइन के विषय में। तो लाइफ लाइन स्टार्टिंग लाइफ में इतनी ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है, उतार चढ़ाव के साथ आपका जीवन जो है शुरुआती जीवन से ही, बचपन से ही रहा है। और उसके बाद से डबल लाइन भी चलती है, तो ये एक प्रकार से कन्फ्यूज़न को इंडिकेट यहाँ पर करती है। और इसके बाद ये लाइन चल रही है, फिर ये प्रोग्रेसिव लाइन निकली यहाँ, फिर इस प्रकार से और जो है निरंतर निकली निकलते हुए जा रही है। तो ये बताती है कि तकरीबन जो है आपको 35 से 38 के बीच में ही प्रोग्रेस बहुत अच्छा मिलेगा और बहुत सडन गेन भी आपको लाइफ में रहने वाला रहेगा। इसके बाद यहाँ पर एक और रेखा इस प्रकार से काटी हुई है, फिर एक रेखा इस प्रकार से लाइफ लाइन से निकली हुई है। तो किसी नियर एंड डियर की डेथ के चांसेस रहते हैं थर्टी थर्टीज़ के एज में ही, यानी 35 के अप्रोक्स में ही। और उसी के पैरेलल में इस प्रकार की सहयोगी रेखा एक प्रकार के सपोर्ट सिस्टम को बताती है कि लाइफ में किसी न किसी वे में आपका सपोर्ट स्टार्ट हुआ है, दूसरों से जो मिलने वाला सहयोग है उसको यहाँ पर सहयोगी रेखा कहते हैं। तो जब जब किसी परेशानी या तकलीफ में रहेंगे आपको सहयोग दूसरों का मिलते रहेगा। तो ये जो योग भी स्टार्ट हुआ है ये प्रारंभ हो गया है तकरीबन आपको 22-23 के उम्र से।
इसके अलावा यहाँ पर जो राहु रेखा है ये सोने पे सुहागा वाला काम कर देती है, ट्रबल और ज़्यादा बढ़ा देती है। तो ये रेखा भी यहाँ पर जो है आपके तकलीफ दे रही है थर्टी फाइव के एज तक ही। और जो आपको मेजर प्रॉब्लम इशू भी स्टार्ट हुआ है वो ट्वेंटी सिक्स के एज से स्टार्ट हो गया है। Twenty six, twenty eight, twenty nine, thirty one, thirty three, thirty four जो अभी चल रहा है और एक जो लास्ट है वो थर्टी फाइव पे देखने को मिल रहा है। फिर उसके बाद राहु रेखा नहीं रहेगा, फिर शुक्र की रेखा से थोड़ा डिस्टर्बेंस ज़्यादा होगा। शुक्र की रेखा फैमिली लाइफ से रिलेटेड टेंशन को बताती है। लेकिन सबसे अच्छी बात आपके हाथ में ये है कि कंटिन्यूस आपकी लाइफ लाइन चल रही है, तो ये ट्रबल ऐसे ही रहेगा, आएगा जाएगा, इसका ज़्यादा असर नहीं रहेगा आपको। तो इतना लोड लेने की आवश्यकता नहीं है कि कब तक स्ट्रगल है, नहीं है। स्ट्रगल सभी के लाइफ में है, बस वे अलग अलग है सबका। और आपका जो बेस्ट टाइम है वो थर्टी फाइव से ही स्टार्ट हो रहा है, यहाँ साफ यहाँ दिख रहा है। मंगल कुल मिलाकर के नॉर्मल है, लेकिन मंगल की रेखाएं जो है आपके हृदय रेखा से कनेक्ट हो रही हैं, तो ये ध्यान रखिए कि जितना हो सके अपने एग्रेशन पे कंट्रोल करें, इरिटेशन पे कंट्रोल करें, जल्दबाजी हड़बड़ी में जो है थोड़ा सा कंट्रोल और ज़्यादा करें, तो इससे काम और आसानी से बनने लगेगा और जो निर्णय है वो साफ तरीके से आप ले पाएंगे। बाहरी मंगल ठीक है आपका, तो बहुत हौसले बुलंद वाला आपका व्यक्तित्व रहेगा, मानसिक रूप से बहुत मजबूत हैं आप। शुक्र माउंट एरिया अच्छा ले रहा है जो अच्छे खर्च को बताता है, लेकिन आड़ी रेखा यहाँ अननेसेसरी वरीज यानी अनावश्यक चिंताओं को व्यक्त करती है। तो जितना हो सके नेगेटिव थिंकिंग, ओवर थिंकिंग से अपने आप को बचाए रखें। और केतु के क्षेत्र पर विभाजित हुई जीवन रेखा आपको यात्राएं बहुत करवाएंगी। छोटी मोटी यात्राओं से लेकर के बड़ी बड़ी यात्राएं भी आपके लिए शुभ फलदायक रहने वाली है। और यहाँ आपके चंद्र के क्षेत्र पर एक क्रॉस बन गया है, तो पानी से थोड़ा सा खतरा रह सकता है और मन थोड़ा सा आपका नकारात्मक है, यानी मन से ही आप दुखी हैं। ज़्यादा इतनी ज़्यादा देखा जाए तो ट्रबल नहीं है, क्योंकि भाग्य का सहयोग मिलना अपने आप में बहुत ही शुभ होता है। और जब इस प्रकार से भाग्य का सहयोग मिले यानी आपका काम बनता है लेकिन देरी से, ये भी योग है, तो कोई बात नहीं है, रेमेडीज आप करेंगे सब सही हो जाएगा। लेकिन थोड़ा मन पे काम आपको करना है, यानी वही मेडिटेशन, और खुद को थोड़ा सा और ज़्यादा सुधारना है, सही करना है, आपका सब ऑटोमेटिकली जो है सही हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपके चंद्र के क्षेत्र पर एक प्रकार से स्टार टाइप ऑफ फॉर्मेशन यहाँ क्रिएट हुआ है, जो बर्थ प्लेस से दूर खुद की प्रॉपर्टी के योगों को बताता है और पानी वाले इलाके से भी एक प्रकार से लाभ मिलने के योग बनते हैं। लेकिन एक देखें तो एक क्रॉस भी है, तो ये भी बताता है कि पानी से आपको खतरा रह सकता है। तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों पे भी आपको ध्यान देना है। और बेसिकली ये मन का कारक होता है, तो मन थोड़ा सा विचलित रहता है, बेचैनी रह सकती है। और यहाँ पर ऊपर की ओर निकलने वाली इस प्रकार की रेखा है, लेकिन ये रेखाएं मजबूत नहीं है। ये हालांकि स्वास्थ्य रेखाएं हैं, यानी जिसे मरकरी लाइन कहते हैं, लेकिन ये ज़्यादा मजबूत नहीं है, जो बताती है कि थोड़ा आपको डाइजेशन से या लीवर से रिलेटेड, स्टमक से रिलेटेड ट्रबल रह सकता है, प्रॉब्लम रह सकता है। यहाँ पर आपके अब निकली है मरकरी लाइन और यहाँ पर इस प्रकार से मनी ट्रायंगल फॉर्मेशन बन तो रहा है, जो अच्छे धन को बताता है कि धन जीवन में अच्छा रहेगा और उसका सदुपयोग भी होने वाला रहेगा। और एक प्रकार से मंगल के क्षेत्र से भी रेखाएं यहाँ पर आ रही है, तो थोड़ा सा भाई बंधुओं से भी एक प्र, एक प्रकार से आपको जो है उतार चढ़ाव रह सकता है। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो इतनी ज़्यादा तकलीफ नहीं है। ग्रोथ जो है 35 से 38 के बीच से जो प्रारंभ होगी बहुत अच्छी आपकी रहेगी लाइफ टाइम तक। तो यह थी कुछ महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ से रिलेटेड। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रह गया हो तो ज़रूर पूछें। तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।